फिल्म की कहानी आइसलैंड की बर्फीली वादियों में शुरू होती है, जहां घोड़ों का एक समूह अपने घर की ओर जाते समय एक अज्ञात प्राणी से डरकर भाग जाता है। यह प्राणी फिर एक भेड़ों के फार्म में पहुंचता है, जहां एक भेड़ उसे देखकर बेहोश हो जाती है। यह फार्म ईवर और मारिया नाम के जो आइसलैंड के एकांत पहाड़ों में रहते हैं। चूंकि उनके अपने बच्चे नहीं हैं, वे अक्सर अकेलापन महसूस करते हैं। वे अपना जीवन भेड़ों की देखभाल और सब्जियां उगाने में बिताते हैं। एक दिन वे अपनी गर्भवती भेड़ों की डिलीवरी में मदद करते हैं, जहां उन्हें पता चलता है कि कई भेड़ों ने बच्चे को जन्म दिया है। मारिया नए जन्मे भेड़ के बच्चों से बहुत खुश थीं, लेकिन ईवर की दिलचस्पी कम थी क्योंकि उन्हें लगता था कि इतनी सारी भेड़ों का खर्चा उठाना मुश्किल होगा। एक दिन मारिया ने ईवर को ट्रैक्टर में आ रही समस्याओं के बारे में बताया और उन्होंने तय किया कि उसे अगले सीजन से पहले ठीक करवाना होगा। इसी बीच जब उनका कुत्ता भेड़ों की शेड में भौंकने लगा, वे जांचने के लिए वहां गए। उन्होंने देखा कि कुत्ता एक गर्भवती भेड़ की ओर भौंक रहा था, जिसका समय नजदीक था। मारिया और ईवर ने मिलकर उस भेड़ की डिलीवरी में मदद की, लेकिन जब उन्होंने बच्चे को देखा, वे हैरान रह गए। उस भेड़ ने एक हाइब्रिड बच्चे को जन्म दिया था, जिसका सिर भेड़ जैसा और शरीर इंसानी था। मारिया ने उस अनोखे बच्चे को अपने घर ले आई और फिर दोनों ने मिलकर उसकी देखभाल शुरू कर दी। चूंकि ईवर और मारिया के अपने कोई बच्चे नहीं थे, वे उस हाइब्रिड बच्चे, जिसे उन्होंने अड्डा नाम दिया, को अपना बच्चा मान लेते हैं और उससे गहरा प्रेम करते हैं। वे उसे इंसानों की तरह पालते हैं। ईवर उसके लिए एक बेबी कार्ट भी लाता है ताकि अड्डा उनके साथ बेडरूम में रह सके। जब अड्डा की असली मां उसे वापस बुलाती है, मारिया उसे वापस नहीं करती। इस बीच ईवर अड्डा को मारिया की गोद में देखकर इमोशनल हो जाता है और खुशी के आंसू बहाता है। अड्डा के आने से उनकी जिंदगी में खुशियां आ गई थीं। एक दिन जब ईवर ट्रैक्टर ठीक करने में व्यस्त था, उसका कुत्ता उसे खेत की ओर कुछ दिखाने की कोशिश करता है, लेकिन ईवर कुछ समझ नहीं पाता और उसे इग्नोर कर देता है। समय बीतता जाता है और अड्डा की असली मां उसे ढूंढते हुए घर के पास आ जाती है, लेकिन मारिया हमेशा उसे दूर रखती है, जबकि अड्डा खिड़की से बाहर देखती रहती है। एक सुबह मारिया खेत में काम करने जाती है और ईवर से कहती है कि वह अड्डा की देखभाल करे, पर ईवर शेड में काम करने चला जाता है और गलती से घर का दरवाजा खुला छोड़ देता है। मारिया जब वापस आती है तो अड्डा के बारे में पूछती है। ईवर कहता है कि उसने अड्डा को बेडरूम में सुला दिया था, पर अड्डा वहां नहीं होती है। मारिया और ईवर डर जाते हैं और उसे ढूंढने लगते हैं। मारिया बहुत चिंतित होती है, पर ईवर उसे शांत करता है और कहता है कि वे जल्द ही अड्डा को ढूंढ लेंगे। दोनों अड्डा को आसपास खोजते हैं, पर वह कहीं नहीं मिलती। थक हार कर जब वे घर लौटने लगते हैं, तब उन्हें भेड़ की आवाज सुनाई देती है। मारिया उस आवाज का पीछा करती है। अड्डा की असली मां, जो एक भेड़ थी, अड्डा को बाहर ले आई थी। मारिया भेड़ से अड्डा को छीन लेती है और उसे ठंड से बचाने के लिए गर्म कपड़ों में लपेट देती है। वे घर वापस चले जाते हैं, लेकिन अड्डा की मां उनका पीछा करती है।
मारिया उसे दूर जाने को कहती है। घर पहुंचने पर वे अड्डा को सुला देते हैं और राहत महसूस करते हैं। कुछ महीने बाद अड्डा बड़ी हो जाती है और मारिया के साथ उसका गहरा रिश्ता बन जाता है। एक रात मारिया को डरावना सपना आता है कि अड्डा की मां उसे ले जाएगी, इसलिए मारिया एक योजना बनाती है और रात में बाहर जाकर अड्डा की मां को गोली मार देती है और उसे वहीं दफना देती है। यह सब ईवर के भाई पीटर देख लेता है, जो शहर से आया था और छोटे मोटे अपराध करके पैसे कमाता था। वह भेड़ों की शेड में सो जाता है और जब उसकी आंख खुलती है, जब पीटर सुबह उठता है तो उसे अड्डा दिखाई देती है, लेकिन जल्द ही वह गायब हो जाती है, जिससे पीटर सोचता है कि शायद उसने सपना देखा था। सुबह होने पर पीटर ईवर से मिलता है और ईवर उसे देखकर खुश होता है क्योंकि पीटर काफी समय बाद वहां आया था। ईवर उसे अंदर ले जाता है और मारिया से नाश्ता बनाने के लिए कहता है। नाश्ते के समय अड्डा भी वहां आ जाती है और मारिया अड्डा को पीटर से मिलवाती है। पीटर अड्डा को देखकर थोड़ा परेशान होता है, लेकिन कुछ नहीं कहता। कुछ समय बाद मारिया और अड्डा साथ में समय बिताते हुए नहा रहे होते हैं, जबकि ईवर और पीटर घर को पेंट कर रहे होते हैं। पीटर अंदर जाता है और मारिया को अड्डा के साथ नहाते हुए देखता है। जब ईवर अंदर आता है, पीटर उससे पूछता है कि यहाँ क्या हो रहा है, तो ईवर कहता है कि उनका परिवार बहुत खुश है। रात में मारिया अड्डा को पीटर के पास लाती है और उसे अपने अंकल पीटर से गुड नाइट कहने को कहती है। पीटर ईवर से एक बार फिर अड्डा के बारे में बात करने की कोशिश करता है, जिस पर ईवर कहता है, ईवर पीटर से कहता है कि वह उनके निजी जीवन में दखल न दे। मारिया चाहती है कि पीटर जल्दी चला जाए क्योंकि वह उसके साथ फ्लर्ट करता है। ईवर कहता है कि पीटर कुछ समय के लिए यहां रहेगा। अगले दिन वे सभी खेत में आलू लगा रहे होते हैं और उनका कुत्ता अड्डा की देखभाल करता है। पीटर मारिया से फ्लर्ट करता है, लेकिन मारिया उसे अनदेखा कर देती है। पीटर कहता है कि अड्डा सिर्फ एक जानवर है, लेकिन मारिया उसकी बातों पर ध्यान नहीं देती। अगली सुबह ईवर पीटर को एक शेड की सफाई के लिए कहता है। पीटर अपने पुराने ड्रम्स पाता है और खुश होकर उन्हें बजाने लगता है। अड्डा ड्रम्स की आवाज सुनकर वहां आती है और एंजॉय करने लगती है, लेकिन पीटर उसका मजाक उड़ाता है और उसे बाहर ले जाता है। पीटर अड्डा को जबरदस्ती घास खिलाने लगता है, उसे भेड़ कहकर चिढ़ाता है। इसी दौरान ईवर आ जाता है और पीटर को इस हरकत पर डांटता है। ईवर अड्डा को लेकर चला जाता है। पीटर उसे कहता है कि अड्डा सिर्फ एक जानवर है, पर ईवर उसकी बात को अनसुना कर देता है। अगली सुबह पीटर चुपके से अड्डा को बाहर ले जाता है और उस पर बंदूक तान देता है, लेकिन अड्डा के मासूम चेहरे को देखकर उसका मन बदल जाता है। मारिया उठकर देखती है कि अड्डा उसके कमरे में नहीं है और वह उसे ढूंढने लगती है। फिर वह देखती है कि अड्डा पीटर के कमरे में है, जहां पीटर उसे गोद में रखकर सो रहा है। इससे मारिया को लगता है कि पीटर ने अड्डा को स्वीकार कर लिया है। इसके बाद हम मारिया को शमशान में देखते हैं, जहां वह एक कब्र के सामने प्रार्थना कर रही होती है। यहां हमें पता चलता है मारिया और ईवर की एक बेटी थी जिसका नाम अड्डा था, लेकिन उसकी दुखद मौत हो गई।
उनकी बेटी की मौत के बाद वे दोनों काफी अकेला महसूस करने लगे थे। इसी वजह से उन्होंने उस हाइब्रिड भेड़ के बच्चे को अपनाया और उसका नाम अड्डा रखा, उसे अपनी बेटी की तरह मानने लगे। ईवर अड्डा को कहानियां सुनाते हुए अपनी मरी हुई बेटी को याद करता है और इमोशनल हो जाता है। मारिया उसे शांत करती है। दोनों अपनी बेटी की मौत का जिम्मेदार खुद को मानते थे, जिससे उनके बीच दूरियां बढ़ गई थीं। लेकिन अड्डा के आने के बाद उनके बीच की दूरियां कम होने लगीं। पीटर भी अब अड्डा को पसंद करने लगा था और उसे बाहर घुमाने ले जाता था। इससे ईवर और मारिया खुश होते थे। एक दिन पीटर अड्डा को मछली पकड़ने के लिए ले जाता है और उसे अपने और ईवर के बचपन की कहानियां बताता है। लेकिन जब वे घर वापस जा रहे होते हैं तो उनका ट्रैक्टर खराब हो जाता है। पीटर ट्रैक्टर को ठीक करने की कोशिश करता है, लेकिन उसे समझ नहीं आता कि ट्रैक्टर में क्या समस्या है। पीटर ट्रैक्टर को वहीं छोड़ देता है और अड्डा को लेकर घर आता है। डिनर के बाद वे सभी टीवी पर एक गेम देखते हैं, लेकिन उनकी टीम हार जाती है, जिससे सबका मूड खराब हो जाता है। मारिया सबको खुश करने के लिए पीटर का एक पुराना म्यूजिक वीडियो चला देती है। इससे सबका मूड अच्छा हो जाता है और वे डांस करने लगते हैं। इस दौरान वे तीनों ड्रिंक कर रहे होते हैं, तब अड्डा उन्हें बिना बताए घर से बाहर आ जाती है। वहां वह उसी क्रीचर को देखती है जो कहानी की शुरुआत में भेड़ों के फार्म में आया था। इस क्रीचर को देखकर अड्डा घर की ओर भागती है और शेड में जाकर खुद को आईने में देखने लगती है। अड्डा सोचने लगती है कि वह अपने माता पिता मारिया और ईवर की तरह क्यों नहीं दिखती है, जिससे उसे शक होने लगता है कि शायद वे उसके असली माता पिता नहीं हैं। इसी दौरान ईवर नशे में होने के कारण जमीन पर गिर जाता है, जिससे पीटर उसे उठाकर बेडरूम में ले जाता है। अड्डा भी वहां पहुंच जाती है। अड्डा ईवर के साथ सोने लगती है, लेकिन वह उस क्रीचर के बारे में सोच रही होती है जिसे उसने थोड़ी देर पहले देखा था। इसी बीच पीटर मारिया के पास आता है और फ्लर्ट करने लगता है। मारिया उसे रोकती है और दोबारा ऐसा न करने के लिए कहती है। पीटर उसे ब्लैकमेल करता है, कहता है कि उसे पता है मारिया ने अड्डा की असली मां को मारा है और अगर मारिया ने उसकी बात नहीं मानी तो वह अड्डा को सब कुछ बता देगा। मारिया मजबूरी में पीटर की बात मान लेती है, लेकिन फिर उसे एक कमरे में बंद कर देती है। पीटर गेट खोलने के लिए चिल्लाता है, लेकिन मारिया उसे इग्नोर करके वहां से चली जाती है। अगली सुबह मारिया पीटर के पास जाती है और उससे अपने घर से चले जाने के लिए कहती है। पीटर मान जाता है और मारिया उसे बस स्टॉप पर छोड़ने जाती है। इसी बीच ईवर भी उठता है और अपनी पत्नी और भाई को ढूंढने लगता है। जब वह उन्हें नहीं पाता तो वह अड्डा के साथ अकेले ही नाश्ता करता है। ईवर अड्डा के साथ ट्रैक्टर को लेने चला जाता है। मारिया पीटर को बस स्टॉप पर छोड़ने के बाद उसे बताती है कि अड्डा उनके लिए एक वरदान है, जिसकी मदद से वे अपनी जिंदगी में नई शुरुआत कर सकते हैं। नाराज होने के बावजूद मारिया पीटर को कुछ पैसे देती है और वापस अपने घर की ओर चली जाती है। इसी दौरान ईवर अड्डा को रास्ता भूल जाने पर घर कैसे पहुंचना है इसके बारे में बताता है। ट्रैक्टर के पास पहुंचने पर ईवर ट्रैक्टर को ठीक करने की कोशिश करता है, लेकिन सफल नहीं होता, इसलिए वह अड्डा के साथ वापस घर जाने लगता है। मारिया भी घर पहुंच चुकी होती है और सोचती है कि अब वे अड्डा के साथ शांतिपूर्वक रह सकेंगे। लेकिन जब उसे घर में ईवर और अड्डा नहीं मिलते तब उसे गोली चलने की आवाज सुनाई देती है, जिससे मारिया डर जाती है और जल्दी से फार्म की ओर भागती है।
फार्म पर हम देखते हैं उस क्रीचर ने ईवर को गर्दन में गोली मार दी है। ये क्रीचर आधा इंसान और आधा भेड़ है, जो अड्डा का असली पिता होता है। इस क्रीचर को देखने के बाद ही अड्डा को अपने माता पिता पर शक होने लगा था। क्रीचर अड्डा का हाथ पकड़कर उसे अपने साथ ले जाने लगता है। अड्डा ईवर के पास जाने के लिए अपने हाथ को छुड़ाने की कोशिश करती है, लेकिन क्रीचर उसे पकड़कर ले जाता है। अड्डा रोते हुए ईवर को देखती रहती है। मारिया जल्दी से वहां आती है और ईवर को मरा हुआ देखकर विलाप करती है। अब मारिया के पास कुछ नहीं बचा था और वह पूरी तरह से अकेली हो गई थी। कहानी के अंत में मारिया अपनी सारी उम्मीदें खोकर अपनी आंखों को बंद कर लेती है और इसी के साथ यह मूवी समाप्त हो जाती है।